भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा को एक इंगित करता हुआ तमिलनाडु के IT cell के प्रमुख का एक Tweet आया। उन्होंने जिस भाषा का और जिस संबंधों को तार तार करने का प्रयास किया, शायद उनके यहां वैसी परंपरा होगी, उससे ज्यादा घटिया, निम्न, तुच्छ और इससे ज्यादा मेरे पास किसी व्यक्ति को और घृणित Tweet कोई हिंदुस्तान की राजनीति में हो नहीं सकता। उन्होंने जब दबाव बढ़ा तो उस Tweet को वापस ले लिया, पर क्या प्रधानमंत्री जी ने या भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष ने उस Tweet के लिए माफी मांगी? देश आज पूछना चाहता है कि वो जो C, ctr Nirmal Kumar है, नामक जो व्यक्ति है, उन्होंने जो घृणित Tweet किया वो किसके इशारे पर किया? वो दिल्ली से उनको कौन निर्देशित कर रहा था वो Tweet करने के लिए? वो अभी तक अपने पद पर क्यों बने हुए हैं? प्रधानमंत्री माफी क्यों नहीं मांगते देश से? प्रधानमंत्री जी, अमित शाह साहब, नड्डा जी, आपके परिवार में, आपके समाज में ऐसी परंपराएं होगी, पर हिंदुस्तान के बाकी परिवारों में इस तरह की परंपराएं नहीं है। आपका जो, आपके जो पार्टी के पदाधिकारी ने जो Tweet किया वो हिंदुओं के विरोध में किया, वो हमारी संस्कृति के विरोध में किया, वो हमारे रिश्तों के विरोध में किया। जाकी रहे भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। जिनकी जैसी भावना है, Nirmal Kumar जी की जो भावना है, भारतीय जनता पार्टी की जो भावना है रिश्तों के प्रति, उन्होंने उस भावना को अपने Tweet में परिलक्षित किया। Tweet डिलीट करने से नहीं होगा काम। प्रधानमंत्री जी आइए सामने और माफी मांगिए देश से। झूठ की शिरोमणि महिलाओं के खिताब विजेता श्रीमती स्मृति ईरानी जी आइए सामने और देश से माफी मांगिए कि आप सिर्फ और सिर्फ झूठ फैलाते हैं। जो झूठ शिरोमणि बालक कैटेगरी में जो विजेता हैं उनके IT cell के देश के प्रमुख आइए सामने देश के, और आप सब लोगों से अनुरोध है कि इस झूठ शिरोमणि को दिखाइए कि कन्याकुमारी में कितनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई, केरल के रास्ते में कितनी प्रेस वार्ताएं हुई, कितनी पब्लिक मीटिंग हुई, उनको बताइए। तो आज की जो प्रेस वार्ता है वो bharat jodo yatra से जो घबरा कर भारत तोड़ने की विचारधारा वाले लोग झूठ को मोड़ने का प्रयास कर रहे हैं, उसके ऊपर थी। इस संबंधी हमारे तीन मांग है और तीन सवाल है। साथियों, क्या आज नरेंद्र मोदी जी देश से माफी मांगेंगे? क्या वो अपनी मन की बात आज शाम को प्रसारित करके देश से माफी मांगेंगे कि मेरी पार्टी के आईटी चीफ तमिलनाडु के जो चीफ ने जो Tweet करा उसके लिए मैं शर्मिंदा हूं? अगर वो शर्मिंदा नहीं है तो मैं उन्हें याद दिलाना चाहता हूं, जाकी रहे भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। आपकी भावना, आपके ये रिश्ते ऐसे होते होंगे अगर आप इस पे माफी नहीं मांगते हैं तो।